हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का वन टू थ्री स्टडी channel में। तो आज का टॉपिक होने वाला है कुछ नया। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 9th का फिजिक्स। ओके, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 9th का फिजिक्स। फिजिक्स का कौन सा chapter? 8 chapter. Okay, class 9th science. और वो science में क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग आज? फिजिक्स के बारे में जानने वाले हैं। और कौन सा चैप्टर फिजिक्स का? चैप्टर 8। ओके फ्रेंड्स, तो आज हम जानेंगे इस चैप्टर में हम जानेंगे मोशन के बारे में। ओके, क्या और इस चैप्टर का नाम क्या है फ्रेंड्स? मोशन। ओके, हम क्या, क्या कह सकते हैं इस चैप्टर का नाम क्या है? मोशन। मो मोशन। Okay, so chapter name क्या है? Motion, chapter number 8। Okay friends, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये समझते हैं कि मोशन क्या होता है, व्हाट इज मोशन, क्योंकि चैप्टर का नाम ही क्या है? मोशन है। ओके, तो आज समझेंगे हम लोग, डिटेल्स में जानेंगे व्हाट इज मोशन। तो फ्रेंड्स, मोशन को समझने से पहले कुछ समझ लेते हैं। इससे पहले भी कुछ है चीज जिसको हम लोग क्या करेंगे, समझेंगे। और वो क्या चीज है? रेस्ट। वो क्या है फ्रेंड? रेस्ट। तो सबसे पहले हम रेस्ट समझेंगे, तो फिर क्या समझेंगे हम लोग? मोशन को समझेंगे। आप अगर रेस्ट को समझ गए तो मोशन को समझना क्या होगा आपके लिए? इजी होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो डिफिनेशन इसका क्या कहता है पहले, व्हाट इज रेस्ट। तो सबसे पहले हम क्या समझेंगे, व्हाट इज रेस्ट। रेस्ट किसको बोलते हैं? ओके, रेस्ट का मतलब क्या होता है? ओके, जनरल लैंग्वेज में सब लोग तो बोलता है रेस्ट, रेस्ट मतलब आराम करना। जनरल तो इसी बोलता है ना रेस्ट, रेस्ट मतलब क्या? आराम करना, ऐसे लोग कहता है ना। तो सबसे पहले हम ये समझते हैं, आ, मोशन को समझने से पहले फ्रेंड्स हमको क्या समझना होगा? रेस्ट को समझना होगा। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं विद डिफिनेशन। सो रेस्ट का डिफिनेशन क्या देख लेते हैं। A body is said to be in state of rest. A body is said to be in state of rest when its position does not change with refer-, respect to reference point. Means कहता, आ, डिफिनेशन कहता है फ्रेंड कि कोई भी बॉडी, बॉडी का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स? आप भी हो सकते हैं, मैं भी हो सकता हूं, कार भी हो सकता है, कोई भी चीज है ना। बॉडी का मतलब कोई भी चीज हम कह सकते हैं ना, कार भी हो सकता है, मैं भी हो सकता हूं, साइकिल भी हो सकता है, बाइक भी हो सकता है। तो बोलता है कि बॉडी जो है, है ना, आ बॉडी उसको हम कह सकते हैं रेस्ट में है। कब? जब वो, वो क्या करेगा, उस बॉडी का पोजीशन क्या होगा, चेंज, आ, वो चेंज नहीं होगा। हम रेस्ट देख रहे हैं ना, तो उसका पोजीशन क्या होगा, चेंज नहीं होगा। कहां से? तो with respect to reference point. तो ये रेफरेंस पॉइंट क्या होता है और ये पोजीशन चेंज का मतलब क्या होता है, इस डेफिनेशन में कुछ ऐसा लग रहा है तो हम समझेंगे कि पोजीशन चेंज क्या हो रहा है। फ्रेंड्स, अगर आपको समझना है तो पोजीशन चेंज समझना होगा, ये रेफरेंस पॉइंट क्या है, रेफरेंस पॉइंट समझना होगा। जब आप रेफरेंस पॉइंट और पोजीशन ये समझ जाएंगे क्या होता है, तो आपके ये रेस्ट को समझना या मोशन को समझना इजी हो जाएगा। ओके, तो चलिए समझते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आ, बोला गया है कि बॉडी को हम रेस्ट में कह सकते हैं। A body, a body is said to be in, in state of rest when does not, हम कह सकते हैं when its position does not change with respect to reference point. Okay, तो ये रेफरेंस पॉइंट क्या हो रहा है, पोजीशन चेंज का क्या मतलब है, तो हम इसको समझते हैं, इसके एग्जाम्पल हम समझते हैं। ओके फ्रेंड्स, मान लेते हैं कोई भी एक कार है, अगर हम कह सकते हैं या मैं हूं, मैं एग्जाम्पल मैं हूं यहां पे, तो मैं एक क्या एक बॉडी हूं, सपोज मैं एक बॉडी हूं, ओके, और मैं क्या हूं यहां पे हूं, मतलब आप भी कह सकते हैं कि आप क्या हो, क्या हो, आप रेस्ट में हो। चलिए मैं रेस्ट में हूं, लेकिन डिफिनेशन के अनुसार, ओके, चलिए एक बॉडी है, जैसे मैं भी कह सकता हूं एक कार है, सपोज मान लेते हैं एक कार है, ये हम इसको मान लेते हैं ये एक कार है, ये क्या है, कार है। ओके, ये पॉइंट ए पे है, हम कह सकते हैं ये पॉइंट ए पे है, ओके, और ये पॉइंट बी है, ओके, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। अभी कार क्या हो रहा है, कार क्या है, एक ही जगह पे है, देखिए एक ही पॉइंट ए पे है, देखिए यहां से कुछ नहीं हो रहा है, ना हिल रहा है ना कुछ मूव, मूविंग नहीं हो रहा, मतलब मूव नहीं कर रहा है ये। ओके, तो इसका पोजीशन मतलब बॉडी का, इस कार का जो पोजीशन है क्या हो रहा है, एकदम एक जगह पे है। पोजीशन मतलब क्या कि ये कार, कार मतलब एक जगह पे है। ओके, कार क्या है, एक जगह पे है। अब यहां पे दूसरा आया पोजीशन मतलब क्या, ये इस पोजीशन में कार खड़ा है तो इस पोजीशन में देखिए कार का पोजीशन ऐसा है ना, क्या कार का पोजीशन का चेंज हो रहा है? पोजीशन मतलब क्या, जिस आप ऐसे खड़ा हो तो आपका पोजीशन ये है, ओके, आपका पोजीशन ये है। ओके, तो ये कार भी क्या है, देखिए ये स्टॉप है ना, यहां पे हम कह सकते हैं क्या है, पार्क किया गया है, एक जगह पे खड़ा है, है ना, पॉइंट ए पे। ओके, ये पोजीशन हो गया, इस पोजीशन में क्या है, खड़ा है, इस पोजीशन में कार खड़ा है। ओके, तो अब इसमें हम देखते क्या है कि ये पॉइंट ए है फ्रेंड्स, ये पॉइंट क्या है, हम कह सकते हैं ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट ए पे खड़ा है, इसका पोजीशन चेंज नहीं हो रहा, ऐसे पोजीशन में है। ओके, अब देखते हैं रेफरेंस पॉइंट क्या है। रेफरेंस पॉइंट किसको बोलते हैं friends, origin point. Reference point मतलब क्या कि कार जिस जगह पे खड़ा है उस जगह को बोलेंगे रेफरेंस पॉइंट। जैसे इस पॉइंट में, पॉइंट ए में खड़ा है ना ये, तो ये क्या हो जाएगा, इसके लिए क्या होगा, रेफरेंस, ये हो जाएगा फ्रेंड्स रेफरेंस, ये कार का क्या हो जाएगा, रेफरेंस पॉइंट ये हो जाएगा। ओके, अगर मैं बात करता हूं अपना, तो मैं इस जगह पे इस पोजीशन में खड़ा हूं और मेरा क्या है, मैं इस जगह पे हूं, तो जिस जगह पे मैं खड़ा हूं उस पोजीशन को मैं क्या कहूंगा, ये हमारा रेफरेंस पॉइंट है।
है ना, ये क्या है, या फिर ओरिजिन मतलब स्टार्टिंग, है ना। हम कह सकते हैं कि यहाँ से मैं खड़ा हूँ, कहीं पे अगर यहाँ से मैं जाऊँगा तो हमारा ओरिजिन तो यही होगा, है ना। तो ये इसी को बोलते हैं रेफरेंस पॉइंट, जहाँ से कुछ स्टार्ट होता है, स्टार्ट करते हैं ना, तो इस जगह पे खड़ा है तो पॉइंट ए में खड़ा है, तो ये अगर ये यहाँ कहीं पे जाएगा भी कार तो इसी जगह से कहीं नहीं जाएगा, चाहे वो लेफ्ट जाएगा, राइट जाएगा, स्ट्रेट जाएगा, बैक जाएगा, तो इसी पॉइंट से ही कहीं ना जाएगा। तो स्टार्टिंग पॉइंट हम कह सकते हैं, इनिशियल पॉइंट, है ना, उसको क्या कहते हैं, रेफरेंस पॉइंट कहते हैं फ्रेंड्स। ओके, यहाँ से ही क्या करेगा ये, कहीं पे जाने का या फिर जो भी करेगा ये, या फिर स्टैंड है तो एक पॉइंट पे ही खड़ा है, तो इस पॉइंट को क्या कहेंगे, रेफरेंस पॉइंट कहेंगे फ्रेंड्स। I hope आपको रेफरेंस पॉइंट समझ में आ गया होगा और पोजीशन भी आ गया होगा। अब बात रहा यहाँ पे डिफिनेशन कहता है रेस्ट, कि कोई भी बॉडी रेस्ट में कहा जा सकता है, a body is said to be in state of rest but when, when it position change, sorry do not change, ये पोजीशन क्या करेगा, चेंज नहीं करेगा। अगर कोई भी एक बॉडी है जो पॉइंट ए पे है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे पॉइंट ए पे ही क्या है, पॉइंट ए पे ही यहाँ खड़ा है, इसका पोजीशन नहीं चेंज हो रहा है, ना हिल रहा है, कुछ नहीं कर रहा है, ना मूव कर रहा है, पोजीशन ऐसे खड़ा है कार तो ऐसे ही है, और जिस जगह पे है उसी जगह पे है, तो जिस जगह पे है उस जगह को रेफरेंस पॉइंट कहते हैं, और उस रेफरेंस पॉइंट से देखा जा रहा है कि रेफरेंस पॉइंट में ही क्या है, ये पार्क किया हुआ है, कहीं हिल डोल नहीं रहा है, तब इसको क्या कहेंगे, रेस्ट कहते हैं। अगर मैं यहाँ पे हूँ, मैं इस जगह पे हूँ फ्रेंड्स, इस जगह पे, इस जगह पे हूँ मैं ऐसे, और जिस जगह पे मैं जिस पॉइंट पे खड़ा हूँ वो पॉइंट हमारा क्या है, रेफरेंस पॉइंट। अगर मैं इससे क्या करूँगा, इधर ऐसे चलना स्टार्ट कर दिया मैं, तो चलना स्टार्ट कर दिया मतलब क्या, मेरा पोजीशन अभी ऐसे था तो मेरा पोजीशन में क्या हो गया, चेंजिंग हो गया। मतलब क्या, रेफरेंस पॉइंट जो था वहाँ से मैंने क्या किया, रेफरेंस पॉइंट से हम क्या किया, हमारा पोजीशन चेंज हो गया। मतलब रेफरेंस पॉइंट में भी ऐसे थे तो हमारा पोजीशन क्या हो गया, चेंज हो गया। तो जब यहाँ से रेफरेंस पॉइंट से हमारा पोजीशन चेंज हो जाएगा ना, तो उसको क्या कहेंगे, रेस्ट नहीं कहेंगे। जिस पॉइंट पे आप खड़ा हो या कोई भी बॉडी जिस पॉइंट पे एक जगह पे रखा गया है उसमें उसका क्या, उसमें चेंजिंग नहीं होना चाहिए। उस पॉइंट से वो क्या है, इधर या उधर। जैसे अगर मैं एक बात करता हूँ कि एक क्या है, एक हम बात करते हैं कि कोई भी एक बॉक्स रखा है इस जगह पे पॉइंट ए पे। अब मैं क्या करूँगा, पॉइंट को क्या कहते हैं फ्रेंड, जिस जगह पे ये रखा गया है इस जगह को क्या बोलेंगे, पॉइंट ए दिया, और ये पॉइंट क्या हमारा रेफरेंस पॉइंट है। अब इस ऑब्जेक्ट को मैं क्या करूँगा, यहीं पे है, इस ऑब्जेक्ट का मैं क्या करूँगा, यहाँ से उठा करके मैं यहाँ ले आता हूँ सपोज इस जगह पे। तो क्या हो गया फ्रेंड, देखिए ये जो इसका पोजीशन है, रेफरेंस पॉइंट है ना, ये अपना रेफरेंस पॉइंट से होकर के कहाँ चला गया, यहाँ चला गया। तो इसका देखिए रेफरेंस पॉइंट से क्या हो गया, इसका पोजीशन चेंज हो गया ना। अभी ये यहाँ था और यहाँ से फिर यहाँ पॉइंट बी पे आ गया। ओके, अब मान लेते हैं अगर फिर यहीं पे ये स्टॉप हो जाएगा यहाँ पे, ओके, अगर ये यहीं पे स्टॉप हो गया तो फिर से इसका क्या हो जाएगा, ये पॉइंट फिर ये रेफरेंस पॉइंट इसका बन जाएगा। फिर अगर ये यहाँ से मान लेते हैं यहाँ चला आता है ये बॉक्स, मान लीजिए बी से सी पे आ जाता है, तो क्या होगा, इसका पोजीशन वहाँ से यहाँ चेंज हो गया। और फिर यहाँ पे अगर रुक जाएगा और ये चेंज फिर कहीं नहीं होता तो ये होगा इसका क्या, सी होगा, इसका रेफरेंस पॉइंट हो जाएगा। तो इसी को बोलते हैं रेफरेंस पॉइंट। I hope आपको ये रेस्ट समझ में आ गया होगा कि कोई भी बॉडी रेस्ट में कब तक कहते हैं, जब तक वो अपने पोजीशन में है, मतलब वो क्या है, अपना पोजीशन को क्या कर रहा है, चेंज नहीं कर रहा है। ओके, और जिस पॉइंट पे जिस जगह पे है वो उसी जगह पे है। ओके, तो हम क्या कहेंगे, ये क्या कहेंगे, वो रेस्ट में है। डिफिनेशन तो ये कहता है ना, a body is said to be in state of rest when its position do not change. ये पोजीशन चेंज नहीं करता है। I hope ये समझ में आ गया, रेस्ट इसी को कहते हैं फ्रेंड्स। अब इसमें क्या था फ्रेंड्स, थोड़ा सा चेंज था। अगर आप मोशन को जान, अगर आपको मोशन जानना है तो बस इसमें थोड़ा सा चेंजिंग होगा फ्रेंड्स। क्या होगा, थोड़ा सा चेंजिंग हो जाएगा। क्या होगा देख लेते हैं। बस थोड़ा सा इसके डिफिनेशन में कुछ चेंजिंग नहीं है, एक चीज चेंज है इसका डिफिनेशन में। क्या चेंज है, <clears throat> rest में जब था कोई भी ऑब्जेक्ट तो उसमें क्या था, do not change position, लेकिन मोशन में क्या होता है, चेंज पोजीशन, it's change, हम कह सकते हैं इट्स पोजीशन चेंज। मतलब क्या होता है, मोशन में जब कोई भी चल रहा था तो पोजीशन को चेंज करता है। तो देखिए अभी चेंज कर रहे थे ना, जैसे अगर मान लेते हैं इसका भी एग्जांपल, अब हम लोग मोशन देखते हैं। मोशन का भी डिफिनेशन ये कहता है, a body is said to be in state of motion when its position, when its position change with respect to reference point, with respect to reference point. मतलब रेफरेंस पॉइंट तो आपको समझ में आ गया होगा कि जिस जगह पे कोई भी चीज होगा, स्टैंड होगा, खड़ा होगा, रुका होगा, उस पॉइंट को क्या कहते हैं। जैसे हमने एक कार लिया, जैसे एक पॉइंट मैं ड्रॉ करता हूं, एक पॉइंट हमारा ए है और एक पॉइंट हमारा बी है, मतलब ये एक जगह है, ये भी एक जगह है। अभी मैंने क्या किया, अपना कार को मैंने यहाँ पे पार्क किया, अपना कार को मैं क्या किया, यहाँ पे मैं पार्क किया। ओके, अभी हमारा कार इस जगह पे है। ओके, ये हिल नहीं रहा, कुछ नहीं, एक पॉइंट पे जो खड़ा है सो खड़ा है। तो हम इस सिचुएशन में इसको क्या कहेंगे, ये हमारा क्या है, कार रेस्ट में है।
अगर मैं इस कार को क्या करूँगा, मुझे नहीं, हम हम ऐसा सोच रहे कि भाई हमको क्या करना है, कहीं जाना है घूमने के लिए, है ना? तो मैं घर से क्या करूँगा, जिस जगह पे पार्क हमारा गाड़ी है, जिस पॉइंट से उस पॉइंट को क्या करूँगा मैं चेंज कर दूँगा, वहाँ से वहाँ से मैं चला जाऊँगा। मतलब क्या, इस कार को मैं कहाँ ले आऊँगा, मैं पॉइंट बी पे, मान लीजिए कोई टूरिस्ट प्लेस है, वहाँ पे मैं घूमने चला गया, तो मैं यहाँ चला आया, तो कार यहाँ से यहाँ आ गया कि नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये पोजीशन ए में था, तब रेस्ट में था, लेकिन क्या है ये रेफरेंस पॉइंट जहाँ से ये शुरू में था फर्स्ट में, ये क्या है इसका रेफरेंस पॉइंट, इसको बोलते हैं रेफरेंस, सॉरी ये रेफरेंस, ये रेफरेंस पॉइंट है फ्रेंड, जहाँ से ये खड़ा था, स्टार्टिंग पॉइंट को रेफरेंस पॉइंट कहते हैं। अब यहाँ से यहाँ चलना हो गया, क्या हुआ फ्रेंड्स, ये रेफरेंस पॉइंट के देखिए ये क्या हुआ, ये चेंज हो गया। क्या हुआ, रेफरेंस पॉइंट्स को अपना क्या किया, चेंज कर दिया। चेंज करने मतलब क्या, ये जा रहा है, देखिए जा रहा है कि नहीं, ये क्या कर रहा है, ये ये कार हमारा क्या कर रहा है, वो जा रहा है यहाँ से। तो ये इसके रिस्पेक्ट में, मतलब इस रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में, with respect to reference point, यह क्या कर रहा है, अपना पोजीशन जा रहा है, मतलब चेंज कर रहा है। क्या ये पोजीशन अभी यहां था, यहां से क्या कर रहा है, बढ़ना स्टार्ट कर दिया, मतलब पोजीशन अपना चेंज कर दिया। अगर मैं यहां रहूं तो अभी तो मैं रेस्ट में हूं, अगर मैं एक काम करता हूं, मैं यहां से ऐसे जाना स्टार्ट करता हूं, तो जिस पॉइंट पे था, जिस रेफरेंस पॉइंट पे मैं खड़ा था, उस पॉइंट के रिस्पेक्ट में मैं क्या किया, चलना शुरू कर दिया। ओके, अगर ये, अगर मैं ऐसे बात करता हूं, जैसे अगर मैं बात करता हूं कि यहां, ओके, जैसे ये एक पॉइंट है, इस पॉइंट से मैं लिखना स्टार्ट करूंगा, तो मैं क्या, अभी मेरा पेन और हैंड हम कह सकते हैं क्या रेस्ट में, क्योंकि देखिए जिस पॉइंट पे ये मेरा, ये जो पेन है, जिस पॉइंट पे ये पेन है, ये तो हमारा रेफरेंस पॉइंट हो। अब इस पेन को क्या करूंगा मैं, यहां से इस पेन को मूव करवा रहा हूं, मोशन। अब मैंने लिखा यहां, यहां से स्टार्ट किया फ्रेंड्स, और लिखना यहां से, देखिए यहां आकर के मेरा स्टॉप हुआ, मतलब यहां से क्या पोजीशन तो पूरा मेरा चेंज हो रहा था, किसके रिस्पेक्ट में, ये रेफरेंस पॉइंट के रिस्पेक्ट में। इसी को क्या, क्या, क्या कहते हैं फ्रेंड्स, मोशन कहते हैं। ओके, थोड़ा सा डिफरेंस है रेस्ट और मोशन के डिफिनेशन में। एक में क्या था, पोजीशन चेंज नहीं होता है, जिसमें पोजीशन चेंज नहीं होता उसको रेस्ट कहते हैं with respect to reference point. एक में क्या होता है, पोजीशन चेंज होता है with with respect to reference point, उसको बोलते हैं मोशन। और ये जो मोशन होता है फ्रेंड्स, वो काफी डिफरेंट टाइप से होता है। ओके, देखिए motion can be different type, मतलब ये मोशन जो है काफी मतलब अलग-अलग टाइप के हो सकता है। Okay, motion can be different types depending upon the types of the different path. Okay, कब, जब इसका पाथ जो होगा, ये जो जैसे मैंने ये पाथ जो ये रास्ता है, पाथ मतलब रास्ता, ट्रैक हम कह सकते हैं, different track, different path, different road, है ना। तो ये जो ट्रैक है, जो पाथ है, अगर ये डिफरेंट है तो मोशन भी क्या होगा, ये मोशन डिपेंड किस पे, डिफरेंट टाइप से मोशन हो सकता है कब? जब पाथ क्या होगा, डिफरेंट होगा। ये डिफरेंट पे डिपेंड है कि मोशन कैसा होगा, मोशन कैसा होगा। ओके, तो बहुत सारे इसमें हम आ, class 9th भी पढ़ना है ना, सर्कुलर मोशन पढ़ना है, ओके, लीनियर मोशन पढ़ना है, ऑसिलेटरी मोशन पढ़ना है, वाइब्रेटरी मोशन पढ़ना है, तो ऑसिलेशन ये, ये पढ़ना है। ओके फ्रेंड्स, तो हम लोग क्या करेंगे, ये आ, circular motion, vibratory motion, linear motion को हम लोग क्या करेंगे, डिटेल्स में जानेंगे वन बाय वन। ओके, तो आज यही हम लोग रेस्ट और मोशन के बारे में आज हम लोग क्या किए, चर्चा किए। ओके, तो आज का टॉपिक I hope आपको आज का टॉपिक अच्छा लगा होगा फ्रेंड्स। तो हमारे चैनल को आप लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स आपके साथ एक अच्छे टॉपिक के साथ। Thank you.